किसान भाइयों, आपने तो ज़रूर गेहूं लगाया होगा और गेहूं लगाने में ये होता है, गेहूं को बाद में घुन लग जाता है और किसान भाइयों, आपको बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। गेहूं आप घर में रखिएगा और घुन से समस्या इतना ज़्यादा हो जाता है जो पूरा गेहूं को ही बर्बाद कर देता है और गेहूं का पूरा फसल आप अच्छा लाएँ और घर में लाते ही वो बर्बाद हो जाता है और वो उसका ही आटा रौफर बना देता है गेहूं को घुन। और घुन इतना ज़्यादा वो ख़तरनाक होता है जो एक तरह से समझिए ये जिस भी गेहूं में लग गया उसे भंडारण करने में आपको इतना ज़्यादा चिंता होगी, जो इतना ज़्यादा दिक्कत होगी, जो स्टोरेज आप नहीं कर सकते हैं। और ये बहुत सारा दवा होता है, इस पर असर भी नहीं करता है। और कैसे कैसे इसे स्टोर करना चाहिए, कैसे सरकार उतना उतना स्टोरेज रखती है। ऐसे तो देखा जाता है सरकार पूरा जो होता है स्टोरेज एक टंकी नुमा कर देती है, I F F S F C I गोदाम में करती है और वहाँ क्या क्या रखती है सारी चीज़ के बारे में बताएंगे। आप मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। ऐसा ही मैं वीडियो बार बार लाता रहता हूँ। आपको मैं आज फ्री का बताऊँगा और दो तीन दवा का नाम बताऊँगा जिसका प्रयोग आप कर सकते हैं। ऐसे तो सल्फास का नाम सभी आदमी खूब सुनते हैं, लेकिन सल्फास आज नहीं बताएंगे क्योंकि सल्फास जो होता है वो बीस वाला जो पैकेट आता है आजकल उसमें भी खराबी होने लगा है और उससे कैंसर होने का बहुत ज़्यादा क्षमता रहता है और कैंसर उससे होता भी है। ऐसा देखा जाता है जो सल्फास तो एकदम आम चलन है, लेकिन वो जो खा लेता है उसे मरने का नौबत आ जाता है। लेकिन अब सल्फास का पावर कमा दिया गया है जिससे उतना ज़्यादा अब शिकायत सल्फास के बारे में नहीं आता है। ऐसे तो किसान भाई इसे भी डालते हैं और गेहूं में घुन बचाने के लिए, घुन से बचाने के लिए बहुत सारा दवा का भी प्रयोग करते हैं। कभी-कभी दवा का प्रयोग भी ख़राब हो जाता है, लेकिन एकदम जैविक प्रयोग जो होता है, घर का प्रयोग, उससे लोग किसान भाई इसे बचा लेते हैं। अगर आप गेहूं का ज़्यादा से ज़्यादा स्टोरेज करना चाहते हैं और आपके पास अगर डब्बा नहीं है, लोग पहले तो भूसा के अंदर रख के और उसके अंदर ही गेहूं रखते थे, लेकिन आजकल वैसा नहीं देखा जाता है। आजकल कोई घर रखते हैं, घर के अंदर कोई डब्बा रखते हैं, डब्बा के अंदर तो बड़ा बड़ा डब्बा रखते हैं, डब्बा के अंदर स्टोरेज करते हैं और स्टोरेज करके दाना उसमें ही में रख देते हैं। अगर आप किसान भाई कोई कोई तो बीज स्टोर के लिए बनाते हैं तो बीज स्टोर में तो आप उसके लिए रखते हैं और बहुत बड़ा बड़ा गोदाम रहता है, लेकिन तब पर भी उसे बचा के रख लेते हैं। तो उसमें कुछ आदमी तो ये करते हैं, उसमें पहले तो दिया सलाई जो आता है, सलाई का पैकेट उसे ले आते हैं और उसमें एक आपको लौंग ले आते हैं और दोनों को मिला के अच्छी तरह से उसी में बीच बीच में सलाई के अंदर, माचिस के अंदर बंद कर देते हैं और छोड़ देते हैं। उससे भी घुन का बहुत ज़्यादा समस्या हट जाता है।
और ये ज़्यादातर नमी के कारण होता है। अगर गेहूँ आप जैसे ही गेहूँ आए आपके घर में, अगर वो पका हुआ रहता ही है, पका हुआ रहता है तो कहीं से अगर ख़रीद के ला रहे हैं या कहीं से ला रहे हैं तो पहले उसे अच्छी तरह से सुखा लें। जब दांत के नीचे रखिएगा तो वो अपने आप कट कट आवाज़ करेगा, मतलब समझ जाइएगा जो वो पूर्णतया सूख गया है। और जैसे ही पूर्णतया सूख जाता है तो आपको उससे में ज़्यादा चीज़ नहीं करनी होती है, जितना नमी रहेगा उतना ही आपका मतलब गेहूँ बर्बाद हो जाएगा। और गेहूँ बर्बाद हो जाएगा तो आप जानते ही हैं जो गेहूँ का क्या कहते हैं, गेहूँ बर्बाद पूरा ख़राब ही हो जाएगा। और आप उसे बचाने के लिए आप पूरा जब सुखा लीजिएगा तो उसके बाद आप जैसे ही शाम का मौसम होगा तो आप थोड़ा देर के लिए उसे वहीं छोड़ दें और उसे ठंडा होने दें। ठंडा हो जैसे ही थोड़ा ठंडा हो जाए, मतलब उसका एक सामान्य तापमान इतना न ठंडा कर दीजिए कि वो फिर नमी उसमें आ जाए। और जैसे ही सामान्य तापमान पे आ जाएगा तो आप उसे रख लीजिए और तब जाके आप एक बोरा में रखिए। उसके बाद आप वो जो टीन या डब्बा रखना चाहते हैं उसमें रखना है। तो एक दिन सुखा के मतलब बोरा में एक दिन बाहर में ही जहाँ नमी वो थोड़ा मोड़ा घर का मॉइस्चर पे आप उसे रखिए और उसके बाद उसी डब्बा में उझिल दीजिए और देखिए आपका गेहूँ उसमें नमी नहीं जाएगा और आपका गेहूँ उसमें बहुत अच्छा स्टोर रहेगा। नहीं तो अगर गरम गरम जहाँ सुखा के और डायरेक्ट रखें तो गरम गरम होने के बाद वो थक्का जम जाता है और अंदर पसीज के ख़राब हो जाता है। ये भी एक समस्या है जो कि ड्राम में रखने का सबसे ज़्यादा बेनिफिट इसी से, मतलब नुकसान इसी से होता है। और उसके बाद उसमें अगर बुझा हुआ चूना अगर आपके पास है जो कि रंगाई में आता है चूना, वो पच्चीस के जी का बैग आता है जो कि पुताई के लिए आता है। उसका अगर पोटली बनाना चाहते हैं तो आप एक सौ दो सौ ग्राम का वो बना लीजिए पोटली और कोई सूती कपड़ा में लपेट के उसे बीच में इधर उधर रख दीजिए। ऐसे तो लोग सल्फास रखते थे, सल्फास अगर गाय के पे आ जाता था या आदमी जो उसका पिसा के खा जाते थे तो मर भी जाते थे, इतना ज़्यादा सल्फास का नुकसान था। लेकिन ये जो है चूना वाला वो नमी खींच लेता है और वो भी बहुत अच्छा कारगर है। अगर नहीं तो आपके पास घर के पास नीम का पेड़ तो ज़रूर होगा, नीम का पत्ती और डंठल आप रख दीजिए उसके अंदर, इससे भी आप चार पाँच साल तक स्टोर कर सकते हैं। वो नीम का तो इतना अच्छा वो होता है, वो कभी कभी जन्म जन्मांतर तक मतलब दस बीस साल तक स्टोर करके रख सकते हैं, इतना ज़्यादा नीम में पावर होता है। और वो उसका नीम का पत्ता बदल दीजिए और दो चार साल पे फिर वो स्टोर होगा जब तक आप रखना चाहते हैं। अगर आप जैविक पहले का बात करें तो पहले ऐसे ही रखा जाता था और नीम से उतना ज़्यादा नीम का लकड़ी बहुत दिन तक वो रहता है, बीस तीस साल तक अपना गुण उसमें रहता है। तो इसे नीम का लकड़ी और पत्ता से भी आप कर सकते हैं। और दो तीन साल पे बदल देना होगा, अगर दस बारह साल तक रखना है और चाहे उससे ज़्यादा रखना है, जितना साल आप चाहिए गेहूँ को या कोई मक्का को या आपको चावल को, जैसा भी चावल लोग पुराना खाते हैं, गेहूँ को भी पुराना लोग खाते हैं, क्योंकि गेहूँ नया नहीं खाते हैं, वैसा ही करके लोग स्टोर कर लेते हैं। धन्यवाद इतना देर वीडियो देखने के लिए।